नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल GYANSPOT पर। आज उनतीस जुलाई का जो है शिक्षा नीति आई है, नई शिक्षा नीति जो सबके चर्चा में चल रही है, सब उसको सबके जहन में है, सबके दिमाग में नई शिक्षा नीति है क्या, ये सब्जेक्ट उठा, ये विषय हर पढ़ने वाले जितने व्यक्ति हैं, पढ़ाने वाले जितने टीचर हैं, सबके दिमाग में ये नई शिक्षा नीति के बारे में चर्चा चल रही है। और नई शिक्षा नीति है क्या, आइए इसके बारे में हम चर्चा करते हैं और ये देखते हैं कि नई शिक्षा नीति है क्या। तो अंबेडकर जी ने एक बात कही है, शिक्षा वह शेरनी का दूध है जित जो जितना पिएगा उतना ही दहाड़ेगा। तो दोस्तों, शिक्षा जगत में एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ है और राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो आई है 2020, ये बहुत बड़ी बदलाव लाई है। दोस्तों, इसमें चर्चा क्या है, चर्चा क्यों है, चर्चा क्या क्या करना है, हम इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में वाली कैबिनेट, केंद्रीय कैबिनेट ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी दे दी है। ये किस डेट को दे दी है? उनतीस जुलाई। ये एक प्रश्न है जो है आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली केंद्रीय कैबिनेट ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की मंजूरी किस डेट को दी है। तो नई शिक्षा नीति की मंजूरी जो है उनतीस जुलाई को दी है। इसमें आपको एक प्रश्न बन सकता है, ये एग्जाम में ज़रूर पूछेगा। और इसमें से नई शिक्षा नीति जो आई है आपकी, इसमें से एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे आपके प्रश्न, ज़रूर कई कई प्रश्न बनेंगे। उस प्रश्न को भी हम एक दिन लेके आएंगे, जो है नई शिक्षा नीति में क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं। जैसे आपने अभी हमने एक बताया कि जो है किसकी अध्यक्षता में केंद्रीय कैबिनेट मंत्री कैबिनेट की राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की मंजूरी दी है प्रधानमंत्री, एक क्वेश्चन। दूसरा दूसरा क्वेश्चन किस डेट को हुआ था, उनतीस जुलाई को हुआ था। और इसी तरह कई प्रश्न हैं, किसके अध्यक्षता में हुई, कौन बै, कौन बैठक किया, किसके शिक्षा मंत्री कौन है। इस समय आपके शिक्षा मंत्री रमेश पोखरिया पोखरियाल हैं। और इसी तरह अगले लाइन पर चलते हैं, उन्नीस सौ छियासी के बाद चौंसठ चौंतीस साल बाद नई शिक्षा नीति में बदलाव हुआ है। दोस्तों, इसके पहले राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बदलाव हुआ था तो वो उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। तो राजीव गांधी जो है उन्नीस सौ पचासी में शिक्षा नीति में बदलाव किए थे, तो उन्नीस सौ छियासी में ये बदलाव हुआ था, चौंतीस साल बाद 2020 में इसको बदलाव किया गया। और इसके बाद उन्नीस सौ अड़सठ और छियासी के बाद यह तीसरी बदलाव कब है, 2020। एक प्रश्न ये भी हो सकता है कि इसके पहले दूसरी बार बदलाव कब हुआ था, उन्नीस सौ छियासी में पहली बार, उन्नीस सौ अड़सठ में, और तीसरी बार कब हुआ, उन्नीस दो हज़ार बीस में। ये भी प्रश्न आपका बन सकता है। और अगला प्रश्न है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। तो दोस्तों, मानव संसाधन विकास मंत्रालय ये नाम जो है राजीव गांधी उन्नीस सौ पचासी में किए थे, तो इसका नाम बदलकर फिर 2020 में शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। और देश में उच्च शिक्षा के लिए एक नियामक होगा, एक नियम होगा, पूरे भारत में एक राष्ट्र होगा, एक राष्ट्र में पूरा एक शिक्षा होगी, उच्च शिक्षा आयोग का वो गठन किया जाएगा और उसके अंतर्गत उसमें देखा जाएगा और उसमें चर्चा किया जाएगा क्या है। चलते हैं इसमें देखते हैं क्या क्या बदलाव किए गए हैं, क्या क्या ज़रूरी सामान चीज़ें हैं। ये के शिक्षा जगत में बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। शिक्षा जगत के क्षेत्र से इनिशिएट से शुरू से लेके और लास्ट तक बदलाव किए गए हैं। एज ए टीचर को भी कैसे नियुक्ति करना है, कैसे क्या प्रावधान है, वो भी इसमें बदलाव किया गया है। इसमें बहुत बड़े लेवल पर, बहुत बड़े स्तर पर बदलाव कर किया गया है, जो कि बहुत ज़रूरी था, शिक्षा क्षेत्र में बहुत ज़रूरी था। हमारे भी दिमाग में कभी कभी चलता था, हम जो है इस समय कुछ बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो उसमें दिमाग में आता था कि कभी कभी छोटे बच्चों को कैसे ग्रोथ किया जाए। उनको जो है कुछ आते थे हमारे पास सीबीएसई बोर्ड के बच्चे आते थे जो उनको जानकारी नहीं है, अगर उनसे हिंदी में पूछ दिया जाए इसका मतलब क्या है तो वो बताते नहीं थे। तो वो बस ये कहते थे हमारे यहाँ इंग्लिश में पढ़ाया जाता है। और इस क्षेत्र में हम भी चाहते थे बदलाव हो, लेकिन ये जो है नई शिक्षा नीति में ये चीज़ रखी गई है कि छोटे बच्चों को कैसे पढ़ाया जाए, कैसे सिखाया जाए। तो ये सबसे बड़ी चीज़ इसको बदलाव ज़रूरी था शिक्षा नीति में। इसमें मातृभाषा को बढ़ावा देने की बात आई है। देखिए स्कूली शिक्षा में बदलाव क्या क्या है, तो पहले बदलाव क्या है, मातृभाषा को बढ़ावा देना। पाँचवीं कक्षा तक मातृभाषा में शिक्षा का प्रावधान। दोस्तों जैसा कि हम बता रहे थे अभी कि हम कई बच्चों को पढ़ा रहे थे, तो कई बच्चे सीबीएसई बोर्ड के थे, वो सीबीएसई बोर्ड के बच्चों को पूछा जा रहा था तो वो बता नहीं पा रहे थे, वो बता नहीं पा रहे थे कैसे क्या करना है, इसका मतलब क्या होगा। वो कहते थे सीधा सा सर हमको इंग्लिश में बताया जाता है। अगर उसको मतलब एक भाव पूछा जाए तो भाव व्यक्त करते थे, लेकिन अर्थ नहीं समझ पाते थे, अर्थ नहीं बता पाते थे, पूर्णतया भाव भी नहीं बता पाते थे। वो कहते थे हमको इंग्लिश में बताया गया है। तो ये सबसे बड़ी बदलाव शिक्षा जगत में सबसे बहुत बड़ा इसका प्रभावकारी इफेक्ट होगा, प्रभाव प्रभाव होगा इसका कि जो है शिक्षा के क्षेत्र में इसमें बदलाव किया गया है। तो मातृभाषा में बढ़ावा दिया गया है, पाँचवीं शिक्षा तक मातृभाषा में शिक्षा का प्रावधान किया गया है। दोस्तों जैसा कि बता दें सीबीएसई बोर्ड आजकल हर जगह चल रहे हैं। कोई हुआ तो एक से पाँच तक डाल दिया, छः से आठ तक डाल दिया। आपके गाँव क्षेत्र में क्या हुआ कि सीबीएसई बोर्ड एक से पाँच तक बहुत स्कूल मिल जाएंगे, छः से आठ तक भी मिल जाएंगे, लेकिन आठ से बाद नौवीं के बाद नौवीं बारहवीं, नौवीं से बारहवीं तक के लिए स्कूल सीबीएसई बोर्ड की खोजना पड़ता है, खासकर रूरल एरिया में, खासकर रूरल एरिया में। तो इसके लिए जो है आप माँ पहले तो छोटे बच्चों को मातृभाषा में सिखाइए। मातृभाषा अगर सीख जाएंगे, क्या होता है कि सीबीएसई बोर्ड के अगर बच्चे हैं तो वो जाते हैं स्कूल में, स्कूल में जाते हैं तो वहाँ क्या होता है, वो इंग्लिश में बोलते हैं। किस में बोलते हैं? इंग्लिश में बात करते हैं। इंग्लिश स्कूल में रहना कितना है, चार से छः घंटा। इसके बाद रूरल एरिया में पेरेंट जो हैं माता पिता जो हैं, हिंदी बोलते हैं, उनके आस पड़ोस के बच्चे हिंदी यूज़ करते हैं, हिंदी का मतलब मातृभाषा यूज़ करते हैं। तो अपनी जब मातृभाषा यूज़ करेंगे तो उनको वो चीज़ बेहतर समझ में आएगा। जो है इसलिए मातृभाषा में उसको पढ़ाई किया, करवाया जाए तो बेहतर है, नहीं तो बाइलिंगुअल पढ़ाई करवाया जाए, उनको दोनों भाषा का जानकारी दिया जाए। अगर जैसे सीबीएसई बोर्ड वालों को पढ़ाइए, इंग्लिश बताइए, इंग्लिश के साथ साथ उनको हिंदी की भी ज्ञान बताइए। ये अगर इंग्लिश के साथ साथ अगर जो उनको उड़िया है, उड़ीसा के हैं, चाहे जहाँ उड़िया में बताइए, ये जो है बहुत प्रभाव पड़ेगा। विद्यार्थी के स्कूल सभी स्तरों उच्च शिक्षा संस्कृत का एक विकल्प के रूप में चुनने का अवसर मिलेगा। विद्यार्थी की स्कूल की सभी स्तरों और शिक्षा में संस्कृत का एक विकल्प के रूप में चुनने का अवसर मिलेगा। दोस्तों जैसा कि बता दें, संस्कृत एक वैज्ञानिक भाषा के रूप में बहुत बड़े उभरती हुई भाषा के रूप में है ये उभरी, और ये सबसे प्राचीनतम भाषा हमारी संस्कृत है। शिक्षा जो है संस्कृत प्रा, प्राचीनतम भाषा, विश्व की सर्वाधिक वैज्ञानिक भाषा जो स्वीकृत की गई है वो कौन सी है? संस्कृत है। ये प्रश्न इसको याद रखिएगा, विश्व की सर्वाधिक वैज्ञानिक भाषा जो स्वीकृत की गई है वो कौन सी है? संस्कृत है। तो दोस्तों इसमें आपको एक संस्कृत चुनने का एक विकल्प का अवसर रहेगा, उसको आप चुन सकते हैं। और भा-, भारतीय संकेतों को देश भर में मानक मानकीकृत किया जाएगा। बधिर विद्यार्थियों को पाठ्य सामग्री विकसित की जाएगी। दोस्तों जैसा कि अभी हम बता रहे हैं कि विद्यार्थी जो है मुख बधिर हैं, दिव्यांग हैं, मुख बधिर विद्यार्थियों के लिए पाठ्य सामग्री उनकी अलग व्यवस्था की जाएगी। उनकी जो है पढ़ाने की अलग स्कूल कॉलेज स्कूल भी खोले जाएंगे जगह जगह। अभी तो आपको कम देखने को मिलते हैं, शहरों में देखने को मिलते हैं, अभी रूरल एरिया में आपको कम मिलेंगे। तो बधिर जो है इससे वंचित रह जाते हैं, इससे जो है वंचित रह जाते हैं, वो पढ़ नहीं पाते हैं। तो दो है इसके क्षेत्र में शिक्षा, नई शिक्षा नीति के नई शिक्षा नीति के अनुसार बहुत बड़े बदलाव किए गए हैं। इसमें बहुत बड़ा कदम उठाया गया है जो हमारे बधिरों के लिए ध्यान दिया गया है। इसमें पाली, फारसी और प्राकृत भाषा को बढ़ावा दिया गया है। तो सबसे पुरानी भाषा हम लोगों की कौन सी है? पाली या फारसी, प्राकृत भाषा जो है इसमें बढ़ावा दिया गया है। और सबसे मज़ेदार की बात ये बताएं कि 2030 तक 100% नामांकन का अनुपात करने का लक्ष्य रखा है नई शिक्षा नीति में। दोस्तों इसका हमारे इसका इसमें 2030 का 100% नामांकन का अनुपात का कहने का मतलब है कि जो है जितने बच्चे हैं, जितने बच्चे हैं कम, वो कम से कम अभी जो है 70% के करीब जो है पढ़ाई कर रहे हैं, 30% करीब बच्चे भी वंचित हैं। उनको क्या है 2030 तक 100% करने का, 100% करने का अनुपात है। स्कूली शिक्षा में 100% नामांकन होंगे। स्कूल जो है 100% जो है दक्षता देगी, 2030 तक सब साक्षर हो जाएंगे। शिक्षा से दूर रहे लगभग 2 करोड़ बच्चों को दोबारा मुख्यधारा से जोड़ने का कार्य किया जाएगा इसमें। दोस्तों जैसा कि बता दें कि कुछ बच्चे हैं आर्थिक वजह से, किसी वजह से पढ़ाई बीच में छोड़ करके वो कमाने चले गए या कहीं दूर चले गए, दूर दराज चले गए जहाँ वो स्कूल से मत वंचित हो चुके हैं, उनको भी दोबारा अवसर नई शिक्षा नीति में प्रदान की जाएगी कि वो नई शिक्षा नीति के द्वारा वो फिर से पढ़ सकते हैं। इसको जो है एक नई नई स्कूल, नई शिक्षा व्यवस्था जो है, स्कूली शिक्षा में बदलाव भी किया जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि बताया, नए जब जब यहाँ शिक्षा से दूर रह रहे लगभग दो करोड़ बच्चों को दोबारा से इन्वेंट दोबारा से आने के लिए कहा जाएगा या दोबारा आएंगे तो उनके लिए स्कूल भी बढ़ाने पड़ेंगे, संसाधन भी बढ़ाने पड़ेंगे, तो नए स्कूल की स्थापना भी करनी पड़ेगी और स्कूल की शिक्षा के बदलाव भी किया जाएगा। जैसा कि अगली हेडिंग आप देख भी रहे हैं, स्कूली शिक्षा में बदलाव। दोस्तों ये सब जो है सबसे बड़ा फैसला, सबसे बड़ा फैसला नई शिक्षा नीति में आई है। अब तक क्या हुआ था कि दस टेन प्लस टू हम लोग कहते थे, अब ये क्या हुआ है, टेन प्लस टू समाप्त हो गया है। क्या हो गया है, समाप्त हो गया है। अब ये टेन प्लस टू नहीं कहेंगे, अब क्या है, five plus three plus three plus four. क्या, five plus three plus three four. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब हम विशेष इसको पूरा डिस्क्रिप्शन में हमने नीचे बताया है कि इसका मतलब क्या है, five plus three plus three four. जैसा कि आपको अभी आगे बताते हैं, यह इस प्रकार है, तीन से आठ वर्ष, तीन से आठ वर्ष के बच्चों को क्या मिलेगी, पाँच साल फाइव, आठ से ग्यारह तीन, ग्यारह से चौदह तीन, फिर फिर चौथा क्या है, चौथे चरण में जो है, चौथे चरण में फिर ग्रेजुएशन की वो किया गया है, चर्चा की गई है। जिसमें देखिए क्या है, चौथा चरण आपको सब चरण अलग अलग दे दिए हैं। फाउंडेशन क्या है, फाउंडेशन, फाउंडेशन मतलब क्या होता है, शुरुआत, इनिशिएट। ये फाउंडेशन का मतलब होता है प्रथम श्रेणी, शुरुआत, इनिशिएट। जो इस प्रकार है, तीन से आठ वर्ष के बच्चों के लिए पहले तीन वर्ष आंगनवाड़ी प्री स्कूलिंग शिक्षा, फिर दो वर्ष के लिए एक और दो में पढ़ेंगे। दोस्तों जैसा कि हमने बताया कि प्लान इसका चेंज हो गया है, पहले क्या था, क्या था टेन प्लस टू, अब क्या है five plus three plus three plus four. जैसा कि यहाँ आपको बताएं जो इस प्रकार है कि तीन से आठ वर्ष के बच्चों को पहले तीन वर्ष आंगनवाड़ी प्री स्कूलिंग शिक्षा, फिर दो वर्ष, दो वर्ष स्कूल में एक और दो पढ़ेंगे। जैसा कि आप लोग सब लोग जानते हैं जो C B S E board से है, क्या चलता था, L K G, U K G, one two, इस तरह चलता था। तो ये जो है अब क्या हो गया, प्री स्कूलिंग पहले बच्चे को जो है तीन वर्ष थे, तीन वर्ष का बच्चा है उसको एडमिशन कराइए तो वहाँ जो प्री स्कूलिंग में जाएंगे तो वहाँ रहना, खाना, खेलना, बोलना, हर एक चीज़ को सिखाया जाएगा। और उसको क्या कहते हैं, आप मान लीजिए K G, L K G, U K G, K G, L K G, U K G, इसको कह सकते हैं। आप तीन साल इसको बच्चे को सिखाया जाएगा, इसके बाद एक में जाएंगे, इसके बाद दो साल जो बचेगा उसमें क्लास एक में, इसके बाद अगले जो है वर्ष दो में पढ़ेंगे। तो कुल मिला जुला के पाँच साल में वो दो कक्षा दो तक रहेंगे। अगला स्टेज क्या है, सेकंड स्टेज में आठ से ग्यारह वर्ष तक के बच्चों को तीन से पाँच देखिए गलत लिख गया इसमें, सॉरी, इसमें जो है गलत थोड़ा सा हम मिस मिसप्रिंट हो गया है लिखने में, तो इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। इसमें क्या दिया है कि तीन से आठ वर्ष हो गया, हाँ, तो इसके बाद चलिए आठ से ग्यारह वर्ष, आठ से ग्यारह वर्ष के बच्चे को क्या किया जाएगा, अगले स्कूल में अगले कक्षा में तीन से पाँच तक पढ़ाने के लिए अनुमति दिया जाएगा आठ से ग्यारह वर्ष के बच्चों को। आठ से ग्यारह वर्ष के बच्चों को क्या है, तीन से पाँच, यहाँ कक्षा तीन से कक्षा पाँच तक की शिक्षा मिलेगी। इसमें क्या है, आप आठ से ग्यारह वर्ष में तीन से पाँच तक मिलेगी। फिर मिडिल स्टेज आता है, मिडिल स्टेज में क्या है, ग्यारह से चौदह वर्ष में छः से आठ तक की शिक्षा मिलेगी, छः से आठ तक की शिक्षा दी जाएगी उसमें, किसमें, मिडिल स्टेज में। और इसके बाद सेकेंडरी स्टेज, जो आप पहले हम लोग सेकेंडरी फिर सीनियर सेकेंडरी होता था, सेकेंडरी मतलब हाई स्कूल, सीनियर सेकेंडरी मतलब होता है ट्वेल्थ होता था। अब क्या है, सेकेंडरी स्टेज हो गया है, जो यहाँ भी मिसप्रिंट हो गया है, जो चौदह से अट्ठारह होगा, चौदह से अट्ठारह वर्ष तक के बच्चों को नौ से बारह तक की शिक्षा दी जाएगी। इसमें शिक्षा दी जाएगी किसमें, नौ से बारह तक की शिक्षा चौदह वर्ष में दी जाएगी। तो दोस्तों जैसा कि इसमें सेकेंडरी स्टेज, सीनियर सेकेंडरी ख़त्म करके सेकेंडरी स्टेज तक लास्ट चौथा चरण तक दिया गया है। इसके बाद जो है दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षा आसान हो गई है। दसवीं बारहवीं बोर्ड की परीक्षा जो है अब उसको और आसान कर दिया। आसान करने का मतलब ये है कि पहले क्या होता था, व्याख्यात्मक, व्याख्यात्मक होता था, पहले डिस्क्रिप्शन में होता था, डिस्क पूरा उसको डिस्क्रिप्टिव लिखना रहता था। अब क्या है, आसान कर दिया, वस्तुनिष्ठ डाल दिया और व्याख्यात्मक डाल दिया। इससे क्या होगा, आप शुरू से ही जो है बाद में एग्ज़ाम जो होते हैं, परीक्षा सर्विस के लिए हम लोग एग्ज़ाम देते हैं, तो उसको एग्ज़ाम में वस्तुनिष्ठ प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। तो उससे क्या होता है कि आपका एक मेंटल पावर भी उसमें बढ़ेगा, क्योंकि उसमें तार्किक प्रश्न डालेंगे, तार, तार्किक प्रश्न डालेंगे, मिलान करने के लिए डालेंगे, मैच करने के लिए डालेंगे, तो उसमें जो है आपकी व्याख्यात्मक प्रश्न और वस्तु वस्तुनिष्ठ प्रश्न दोनों ऐड किए जाएंगे। इसमें इसलिए आसानी हो जाएगी और थोड़ा सा बेहतर भी रहेगा। अगला जो है टेंथ ट्वेल्थ के बाद जो है आता क्या है, स्नातक। स्नातक की चर्चा करते हैं, स्नातक का कोर्स कैसे किया जाएगा, इसमें भी बदलाव किया गया है। इसमें बदलाव बहुत बड़ा किया गया है, ये गजब की बदलाव किया गया है। इस नई शिक्षा नीति में बहुत गजब का बदलाव ये है कि यूजी पीजी यूजी का कोर्स जो है, स्नातक का साक्षरता दर तो सबसे पहले बता दें कि 2018 में लगभग छब्बीस दशमलव चार परसेंट था, जो उसको बढ़ाकर 2035 में पचास परसेंट करने का लक्ष्य रखा गया है। कितना? पचास परसेंट, क्योंकि इंटर तक तो आप हंड्रेड परसेंट किसी को साक्षर बना सकते हैं, लेकिन इसके बाद रास्ते आ जाते हैं, कई रास्ते आ जाते हैं। किसी को नौकरी करना है, किसी को कुछ करना है, इंटर के बाद सर्विस भी मिलनी शुरू हो जाती है, कोई सर्विस में चला जाता है, तो इसलिए हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन जो है छब्बीस दशमलव चार परसेंट से पचास परसेंट करने का सरकार ने इसको लक्ष्य रखा है। ये मज़ेदार की बात है कि जो यूजी कोर्स में तीन से चार वर्ष करने का प्रावधान है, यूजी कोर्स को तीन से चार वर्ष करने का प्रावधान है। जैसा कि अभी हमने शुरू शुरू में आपको बताया है कि इंटीग्रेटेड बीएड जो अब तक चुनिंदा यूनिवर्सिटी का कराती थी कि इंटीग्रेटेड बीएड चुनिंदा यूनिवर्सिटी कराती ही थी। अब क्या है, एक नई शिक्षा नीति के अनुसार हर कोई हर यूनिवर्सिटी में नई जो है बीएड कर सकता है। तो इसमें पहले आपको यूजी कोर्स के बारे में चर्चा करते हैं, फिर आगे इसके आगे बीएड की यूजी के बाद ही हम लोग बीएड करते थे, उसके बाद हम बीएड की चर्चा करेंगे। तो क्या होता, पहले यूजी कोर्स में तीन साल का होता था, किसका कितने का होता था, तीन साल का होता था। तीन साल के में हम लोग कोई क्या होता था, किसी कारणवश एक वर्ष पढ़ाई करने के बाद वो छोड़ देता है, दो वर्ष पढ़ाई करने के बाद वो छोड़ देता था, तीन वर्ष पूरा हुआ तो उसको डिग्री मिल जाती थी, लेकिन अगर एक वर्ष छोड़ता था, दो वर्ष छोड़ता था, उसे कुछ नहीं प्राप्त होता था, वो कुछ भी नहीं मिलता था, वो नगद थी कि मतलब आप ग्रेजुएशन किए हैं कोई वैल्यू नहीं, आप फर्स्ट ईयर किए हैं, सेकंड ईयर किए हैं, कोई वैल्यू नहीं, जब तक थर्ड ईयर करके फाइनल मार्कशीट नहीं रिसीव होती थी, फाइनल डिग्री नहीं होती थी। अब क्या इतने मज़ेदार की बात हम बताने जा रहे हैं, इसमें देखिए आपके जो नई शिक्षा नीति में बदलाव किया गया है, एक वर्ष की पढ़ाई पूरी करने के बाद आपको सर्टिफिकेट कोर्स दिया जाएगा। अगर एक आप वर्ष पढ़ाई करने के बाद आप छोड़ दिए हैं, ऐसा नहीं है कि आपको यूनिवर्सिटी कुछ नहीं देगी, आपको यूनिवर्सिटी सर्टिफिकेट कोर्स देगी। दो वर्ष की पढ़ाई पूरा करने के बाद क्या देगी, डिप्लोमा देगी। दो वर्ष पढ़ाई करने के बाद क्या देगी, डिप्लोमा की डिग्री देगी। तीन वर्ष पढ़ाई करने के बाद बैचलर की डिग्री देगी। आप अगर तीन वर्ष पढ़ाई कर लिए हैं तो आपको बैचलर डिग्री मिल जाएगी। दोस्तों जैसा कि हम बता दें, आपको तीन वर्ष में तरह तरह के अगर आप छोड़ दिए हैं तो मिल जाएगी, नहीं तो बैचलर डिग्री आपको फाइनल सर्टिफिकेट मिलेगा ही मिलेगा। इसके बाद चौथे वर्ष में आपको पढ़ाई करने का क्या उद्देश्य है कि आप अगर आगे शोध करना चाहते हैं, पीएचडी करना चाहते हैं, आगे पढ़ना चाहते हैं, मास्टर बनना चाहते हैं, टीचर बनना चाहते हैं, आगे और पढ़ना चाहते हैं, हायर डिग्री जितनी भी लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। तो चार वर्ष पढ़ाई पूरा करने पे शोध के साथ bachelor degree, sorry bachelor degree जो है कि बैचलर की डिग्री मिल जाएगी और उसको शोध की डिग्री साथ साथ मिल जाएगी। दोस्तों इसमें तरह तरह की आपकी डिग्री मिल जाएगी। और विषय जो है ग्रेजुएशन में आप पहले क्या होता था, साइंस का सब्जेक्ट ले लिए तो आर्ट नहीं ले सकते थे, आर्ट का ले लिए तो साइंस नहीं ले सकते थे। अगर मान लीजिए इंजीनियरिंग का कोर्स कर रहे हैं आप, उसके बाद उसमें फैशन डिजाइनिंग का कोर्स करना चाहते हैं तो आप स्वेच्छा अनुसार कर सकते हैं, पहले बाध्यता, अब कुछ भी नहीं, आप स्वतंत्र हैं, आप ले सकते हैं, कर सकते हैं। साइंस है, साइंस का आप पढ़ रहे हैं, फिर साइंस का बच्चा आर्ट का सब्जेक्ट लेके पढ़ सकता है अगर इंटरेस्टेड है तो, अगर इंटरेस्टेड है तो। बीएड का कोर्स के बारे में हम जानकारी कर लेते हैं। बीएड जो है, सो अभी हमने बताया कि जो है अब तक कुछ यूनिवर्सिटी चुनिंदा यूनिवर्सिटी करवाती थी बीएड की कोर्स, कोई इंटीग्रेटेड बीएड चुनिंदा यूनिवर्सिटी गिन के करवाती थी। अब जो है पूरे भारत में बीएड चार साल का कोर्स हो गया। जैसा कि अभी पिछली बार चर्चा में था बीएलएड, चर्चा में था बीएलएड, उसी तरह बीएड चार साल का हो गया। इंटीग्रेटेड बीएड अगर आपको आगे आपको लक्ष्य निर्धारित करना पड़ेगा इंटर से ही कि अगर हमको टीचर बनना है या सिविल सेवा की तैयारी करनी है या I S P C तैयारी करनी है या बैंक के क्षेत्र में जाना है, अगर बैंक के क्षेत्र में जाना है, I S P C तैयारी करनी है तो आप ग्रेजुएशन करके नॉर्मल ग्रेजुएशन तीन साल का करके छोड़ सकते हैं।
नॉर्मल ग्रेजुएशन तीन साल कर कर करके छोड़ सकते हैं, आप प्रिपरेशन कर सकते हैं सिविल का, आईएएस का, पीसीएस का, बैंक का। जो ग्रेजुएशन बेस्ड पे है एसएससी का, जो ग्रेजुएशन बेस्ड पे है आप उसको ग्रेजुएशन करके तीन साल का इसके बाद प्रिपरेशन कर सकते हैं। अगर आप आगे पढ़ना चाहते हैं तो बीएड करना चाहते हैं, फोर्थ ईयर इंटीग्रेटेड बीएड कर सकते हैं। ये बहुत सुनहरा अवसर है, क्योंकि अब तक क्या होता था कि ग्रेजुएशन करने के बाद तीन साल ग्रेजुएशन करने के बाद दो साल बीएड करते थे, तब इसके बाद पाँच साल में कंप्लीट होता था। अब कितनी गजब की परिवर्तन हुआ, इतना गजब का चेंज हुआ है कि आपको चार साल में बीएड भी डिग्री मिल जाएगी। और इसमें स्नातक के बाद अगर आप करेंगे तो दो वर्ष वो पुराने पुराने ही बेस पे है। अगर परास्नातक करने के बाद आपको एक वर्ष का बीएड करना होगा। पीएचडी कोर्स करने के लिए क्या होता है, चार साल डिग्री के बारे बाद जो है आप बिना बाद नहीं, चार साल डिग्री के बाद में बिना एमफिल के सीधा पीएचडी में प्रवेश कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि पहले पीएचडी के लिए क्या होता था, एमफिल करना पड़ता था, इसके बाद पीएचडी में आप प्रवेश करते थे। अब बिना एमफिल किए चार, बिना एमफिल किए पीएचडी में प्रवेश कर सकते हैं। चार साल डिग्री के बाद एमए कर लीजिए एक साल का, और इसके बाद एमफिल करना ही करना नहीं है, इसके बाद आप सीधे पीएचडी में प्रवेश पा सकते हैं। शिक्षक आप जैसा कि शिक्षक भर्ती एक अहम मुद्दा बन चुका है, एक सबके जहन में है, जहाँ खड़े होइए शिक्षा में बदलाव हो गया, शिक्षा में बदलाव हो गया, चलिए ठीक है, लेकिन क्या है बदलाव क्या है ये कोई नहीं जानना चाह रहा है। अब सोशल मीडिया पे जो चल रहा है कुछ लोग उसको पढ़ के गुमराह हो रहे हैं, कुछ लोग सही न्यूज़ आ रहा है तो सही न्यूज़ को नहीं पहुंच पा रहा है किसी तक। लेकिन जो है शिक्षक भर्ती में बदलाव हुआ है, उसमें उसमें भी जो है पहले एट्थ तक टेट का था, अब ट्वेल्थ तक टेंथ तक जो है टेट पास करना अनिवार्य है। और इसमें क्या होगा, शिक्षक भर्ती में अब पहले होता था आप पास करते थे टेट, फिर जो है आपको जो नौकरी पर रख दिया जाता था। अब क्या है, अलग अलग स्टेट अलग अलग प्रकार से कराएगी, लेकिन टेट पास करवाएगी, इसके बाद जो है आपको कहीं रखेगी। और एक मज़ेदार बात बताएं कि जितने प्राइवेट स्कूल है, जैसे किसी भी बच्चों को प्राइवेट स्कूल में रूरल एरिया में देखने को मिलता था कि जो है इंटर करके बच्चा अगर ग्रेजुएशन में एडमिशन करवा लिया, वहाँ भी पढ़ा रहा है, वहाँ भी पढ़ रहा है, ऐसे चलता था, ऐसे चलता था शिक्षा की व्यवस्था हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में ऐसे चलती है कि इंटर में एडमिशन करवा लिए, ग्रेजुएशन कर लिए, ग्रेजुएशन करने के बाद तुरंत जो है लड़के के लड़का पढ़ाना शुरू कर देता है, लड़का पढ़ाना शुरू कर देता है। उसको अगर पढ़ाने का तरीका मालूम हो तो बेहतर, नहीं पढ़ाने का तरीका मालूम है तो शायद बच्चे का भविष्य जो है भविष्य के साथ खिलवाड़ होता है प्राइवेट स्कूलें में। और ख़ासकर सीबीएसई बोर्ड की स्कूलें जो है, सीबीएसई बोर्ड की स्कूल जो शुरू हुई एक से पाँच तक, तो उसमें और गजब का खिलवाड़ होता है। इंटर तक बच्चा पढ़ा पढ़ा, इसके बाद ग्रेजुएशन में एडमिशन कहीं करवा दिया, बीए बीएससी कुछ भी कर रहा है, इसके बाद आके जो है सीबीएसई बोर्ड के बच्चों को पढ़ाता है, सीबीएसई बच्चे सीबीएसई बोर्ड के बच्चों को एलकेजी यूकेजी के बच्चों को पढ़ाता है।
तो इसमें ये सबसे सही बात हुई है कि प्राइवेट स्कूलों में टेट पास करने वाले ही व्यक्ति को टीचर के रूप में नियुक्त किया जाए। टेट पास करने वाले ही व्यक्ति को टीचर के रूप में नियुक्त किया जाए। इससे जो है बच्चों का भविष्य बेहतर होगा। टीचर एलिजिबल रहेंगे, बच्चे योग्य रहेंगे। टीचर अगर एलिजिबल हैं तभी बच्चे एलिजिबल रहेंगे। तो दोस्तों एक इसमें प्रश्न याद दिला देते हैं, शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है। एक क्वेश्चन बन सकता है किस सब किस विषय का है, तो शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है। तो दोस्तों शिक्षा नई शिक्षा नीति के अंतर्गत जितना भी बदलाव हुआ था, लगभग ये साढ़े छः सौ पेज के करीब आपका बदलाव आया है। उसमें से जो बेहतर था, जो इम्पॉर्टेंट था, हमने इसको आपके पास प्रोवाइड करने का काम किया है। अगर आपको अच्छा लगेगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।